Hi friends, मैं Pavinder Khari. फ्रेंड्स, आज की है हमारी गेम मुजू हुसैन जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। उन्होंने मुझसे जिस गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा है वो दो बहुत ही लेस नोन खिलाड़ियों की है। Chess Olympiad I think 2012 का है, जहां साउथ अफ्रीका के Watu Kobese का मुकाबला बल्गेरिया के Kiril Georgiev से हुआ था। चलिए शुरू करता हूं मैं। ई फोर के साथ यहाँ Watu Kobese ने शुरू किया। नाइट एफ सिक्स का रिस्पॉन्स यहाँ क्रिल का आया। E five alekhine defense, knight गया डी फाइव स्क्वायर पर, ऑब्वियस है। Knight F three, D six, then bishop आया सी फोर स्क्वायर पर और यहाँ नाइट पर अटैक है, तो ये नाइट गया बी सिक्स स्क्वायर पर, then bishop बचाना ही पड़ेगा। Knight C six, then queen I E two square पर, और गेम का सारा फोकस थोड़ी देर के लिए यहाँ इस ई फाइव स्क्वायर पर ही रहने वाला है। बिशप एफ फाइव, then हुआ A four, E six, then A five, knight पर अटैक। ये नाइट गया A sorry D seven square पर और यहाँ पॉन पर और ज़्यादा प्रेशर बढ़ चुका है, लेकिन उससे पहले यहाँ वातु का मूव आया ए पॉन को आगे पुश करने का। Then B six कोई जरूरत नहीं, इनिशियल स्टेजेस में पॉन को एक्सचेंज करने की जब मर्जी ले लेंगे इस पॉन को तो बाद में। बिशप ए फोर नाइट पर अटैक है, तो क्या किया जा ओके हाँ, नाइट, इस बिशप ने नाइट को पिन कर दिया तो प्रॉब्लम्स है। नाइट टेक्स ई फाइव हुआ, knight takes E five, D takes E five, queen takes E five, इसी वजह से यहाँ वातु कर पाए क्योंकि नाइट फिलहाल के लिए पिन है। बिशप टेक्स सी टू, कोशिश है कि इस बिशप को डिफ्लेक्ट करवाया जाए, removing the pinner not defender this time. Bishop takes C two का मतलब क्वीन गंवाना होगा, तो वो तो होना नहीं है। तो ये बिशप गया सी सिक्स स्क्वायर पर और अटैक कहाँ बना है, डायरेक्टली यहाँ इस रुक पर अटैक बना है। तो क्या करना चाहिए, मैं तो रुक को बचाना ही प्रेफर करूंगा, लेकिन यहाँ बिशप एफ फाइव वापस बिशप आया है। Well knight C three, then हुआ एफ सिक्स, क्वीन पर अटैक बना, क्वीन गई ई टू स्क्वायर पर और डेफिनेटली अब रुक हट जाना चाहिए था, लेकिन किंग एफ सेवन के ऑप्शन को यहाँ पर पहले ब्लैक ने चुना और नाइट की चलिए पिन भी खत्म हो चुकी है। तो मेरी नज़र में तो बिशप टेक्स एट का मूव ठीक है, क्वीन टेक्स एट खेला जाता, ओके ये भी एक इशू है, क्वीन सीधा अटैक लगा दी तो उसके बाद यहाँ पर वाइट को कैसल ही करना होता है। मेरे ख्याल से डेवलपमेंट की अगर मैं बात करूं तो ब्लैक बेटर होगा, तो मतलब डेवलपमेंट वाइज ब्लैक के पास ऑप्शंस ज़्यादा होंगे। लेकिन चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया डी फोर का मूव, अभी रुक को लेने की जल्दबाजी नहीं की है। रुक सी एट और वैसा होना ही था, और इसके बाद यहाँ वाइट ने किंग की सेफ्टी इंश्योर की कैसल करके। नाइट गया बी एट स्क्वायर पर और दोबारा बिशप पर अटैक है। क्रिल क्या अपने इस रुक को नहीं रखना चाहते, क्योंकि बिशप डी सेवन होना ही होना है।
देन हुआ बिशप बी फोर, नाइट को यहाँ पिन किया गया। मेरे ख्याल से रुक बचता तो है नहीं, लेकिन वातु भी इस रुक को लेना नहीं चाहते। उन्होंने अपने जी पॉन को आगे पुश करके बिशप पर अटैक बनाया, वो गया जी सिक्स स्क्वायर पर। देन हुआ डी फाइव और ओके, अगर यहाँ मटेरियल एक्सचेंज होता है तो बिशप डायरेक्टली कुछ चेक्स देने के लिए गेम में आ जाएगा। वेल, रुक ई एट जैसी ऑप्शन बेहतर होती है क्योंकि रुक सीधा सीधा क्वीन के सामने आता है, लेकिन ब्लैक ने ई टेक्स डी फाइव के ऑप्शन को चुना। मैं यहाँ वाइट से एक्सपेक्ट कर रहा था कि बिशप का इंट्रोडक्शन होना चाहिए, लेकिन उसके बाद अपनी तरह की प्रॉब्लम है। और ब्लैक की गेम में अगर हम देखें तो ये बिशप अनडिफेंडेड है, जो कि प्रॉब्लम वाला काम है। जैसे ही टैक्टिक्स लगेगी ये बिशप ज़रूर लटक जाएगा यहाँ पर। खैर, नाइट एक्स डी फाइव यहाँ पर पहले खेला गया और बिशप पर अटैक बना। तो ठीक है, ब्लैक ने कहा कि मैं अपने रुक को सामने ले आता हूँ। ये मेरी नज़र में थोड़ा वीक मूव हो जाता है। शायद ब्लैक के लिए ज़्यादा बेहतर था कि वो अपने बिशप को बचा लेते। ऐसा मैं क्यों कह सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पर वाइट ने पहले अपनी क्वीन को लिया सी सिक्स स्क्वायर पर और यहाँ डिस्कवर्ड चेक की थ्रेट दी, और चेक भी ऐसी वैसी नहीं रहने वाली, सीधा सीधा रुक पर टारगेट लगेगा अगर ऐसा होता है तो। खैर, रुक ई फोर, क्वीन पर अटैक बना, तो ये क्वीन गई बी थ्री स्क्वायर पर। देन हुआ रुक टेक्स जी फोर, वो भी चेक के साथ, किंग गया एच वन स्क्वायर पर। और फ्रेंड्स, अब यहाँ आप प्रॉब्लम्स को देख सकते हैं कि ब्लैक क्या थ्रेट दे रहा है। ये थ्रेट भी बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा वाइट क्या करेगा अपने इस एफ पॉन को आगे, चलिए देखते हैं, आगे देखेंगे इसे। किंग एफ एट की डिस्कवर्ड चेक भी नहीं देखना हमें। तो ब्लैक ने कहा कि मैं अपने किंग को मूव कर लेता हूँ। देन हुआ knight takes b four, bishop यहाँ से गया, देन सी फाइव नाइट पर अटैक बना। और अब फॉर नाइट, चलिए नाइट यहाँ से वापस डी फाइव स्क्वायर पर गया। और जैसा मैं कह रहा हूँ कि बिशप ई फोर चेक एक अच्छी ऑप्शन थी क्रिल के लिए, जो वो यहाँ मिस कर गए। गेम का प्रेशर किसी से क्या करवा देता है वो यहाँ देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, अगर हम इन दोनों खिलाड़ियों को कंपैरिजन करें तो Watu Kobese मतलब साउथ अफ्रीकन जो प्लेयर हैं ये इंटरनेशनल मास्टर हैं और इस गेम के दौरान उनकी रेटिंग थी twenty three hundred six sixty three और वहीं Kiril Dimitrov Georgiev की रेटिंग थी twenty six hundred eighty two. तीन सौ से ज़्यादा ईलो रेटिंग का डिफरेंस है इन दोनों खिलाड़ियों के बीच में, और उसके बाद भी वे प्रेशर में आ चुकी हैं। ये अगर मूव चला जाता, ये मिस कर गए इस मूव को, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, एफ थ्री की ऑप्शन चुनी जाएगी, bishop takes D three, queen takes D five, queen takes D five, bishop takes D five और अपने इस रुक को बचा लो। यहाँ भी आपको बचाना है एच फोर जैसे भी किसी भी स्क्वायर पर, और एटलीस्ट इस गेम में फाइट रहती। बिशप ऑलरेडी जा चुका है, खैर चलते हैं गेम पर। यहाँ अंडर प्रेशर क्रिल ने अपने नाइट को लिया सी सिक्स स्क्वायर पर। सोचा होगा कि नाइट को तो मैं ले ही लूँगा, रुक को भी थोड़ा फ्री कर लूँ, लेकिन नाइट एफ फोर, और फ्रेंड्स ये मूव और ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। Queen I D seven square पर, क्योंकि अगले मूव में थ्रेट क्या है, अगले मूव में थ्रेट है फॉक लगाने की किंग और क्वीन पर, वो भी ज़रूरी है, लेकिन चेक अभी भी दी जा सकती है, इसमें कोई दरार नहीं। नाइट ई सिक्स चेक थी यहाँ पर, लेकिन Watu Kobese ने अपनी क्वीन को लिया पहले ई सिक्स स्क्वायर पर, क्वीन एक्सचेंज आस्किंग है, पूरे मेटेरियल एक्सचेंज को बहुत कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है। तो बिशप एफ फाइव की क्रिल ने भी कहा कि सिंपल गेम मुझे भी नहीं खेलनी है, अब करो आपको जो करना है। तो दोनों के खिलाड़ियों के बीच में कंपटीशन ये चल रहा है कि सिचुएशन को कॉम्प्लिकेटेड करके मेटेरियल एक्सचेंज कौन करेगा। बिशप टेक्स सी एट, रुक गया और अभी भी क्वीन अटकी हुई है दोनों खिलाड़ियों की। क्वीन टेक्स सी एट, और यहाँ वैसे तो क्वीन बचाई जा सकती थी, चलिए छोड़िए। Queen takes C eight, then bishop takes C eight, फिर हुआ एफ थ्री, रुक पर अटैक बना गया जी फाइव स्क्वायर पर, बिशप डी टू, और finally after move number thirty two dark square bishop पर वाइट का पहली बार हाथ लगा था। रुक आया एफ फाइव स्क्वायर पर, और अब आप इस बिशप को भी हटा नहीं सकते। किंग आया जी टू स्क्वायर पर ताकि मैं क्या कहूँगा पॉन पर डिफेंस हो सके। King F seven, then knight E two, और यहाँ से ये नाइट एग्जैक्टली मेरे हिसाब से तो यही अच्छी जगह है इस नाइट के लिए। रुक डी फाइव, then bishop पर अटैक था, गया सी थ्री स्क्वायर पर, rook D seven, rook attack goes to C one. ये मूव मुझे भी समझ में नहीं आया कि आखिर ये क्या चला है। Well knight B eight, then हुआ रुक डी वन। क्या वो हाथ पहले ज़्यादा तेजी से चले जाता जो सी वन स्क्वायर पर जाकर रुक गया, क्योंकि रुक को आना ही डी वन स्क्वायर पर चाहिए था, रुक एक्सचेंज आस्किंग है, और ऑब्वियस है एक कंप्लीट माइनर पीस यहाँ पर वाइट ज़्यादा है तो बेनिफिट में तो है। वाइट अगर मेटल एक्सचेंज करेगा, एक या दो पॉन्स लेने हैं, पूरी तरह से गेम उनकी हो जाएगी। यहाँ पर चार पॉन और वहाँ छः पॉन, दो पॉन्स की लीड यहाँ ब्लैक के पास है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए। Rook takes D one, rook takes D one better option थी, लेकिन फॉर वाइट ब्लैक आखिर इस मूव को चलेगा क्यों, सीधी सी बात है। रुक ई सेवन के ऑप्शन को पहले यहाँ पर चुना गया ब्लैक के द्वारा, देन हुआ knight G three, bishop takes A six, और friends bishop takes A six के बाद मेरा ऐसा मानना है कि नहीं, नाइट पर बिल्कुल यार रिमूविंग द डिफेंडर फिलोसफी बढ़िया है, पता नहीं क्यों नहीं चला गया। यहाँ नाइट ई फोर के ऑप्शन को चुना गया, और अगले मूव में क्या थ्रेट हो सकती है, मुझे ये चेक ज़रूर नज़र आ रही है। खैर बिशप बी सेवन कर लेना चाहिए था, ब्लैक के पास ब्रीदर था यहाँ पर करने के लिए, लेकिन किंग जी सिक्स, किंग के जी सिक्स स्क्वायर पर आने के बाद हुआ B four, C four, pawn actions नहीं करने, मेटल एक्शंस नहीं करना, सीधी सी बात। अगर ओपोनेंट को मेटल एक्सचेंज करने का मौका मिला तो गेम को एंड गेम तक बहुत जल्दी पहुंचा देंगे। किंग एफ टू, देन हुआ एच सिक्स, रुक से आई चेक, किंग भाग गया एच सेवन स्क्वायर पर, देन हुआ बिशप टेक्स एफ सिक्स।
फ्रेंड्स क्या मूव है, क्या आपको ये मूव समझ में आया है? ब्लैक अगर यहाँ जी टेक्स एफ सिक्स की ऑप्शन को चुनेगा तो गेम चेकमेट तक पहुंचती है, क्योंकि पहले आएगी नाइट टेक्स एफ सिक्स, वो भी चेक के साथ। किंग को एच एट स्क्वायर पर जाना होगा और उसके बाद रुक कर देगा यहाँ पर चेकमेट, रुक को जी एट स्क्वायर पर जाने के बाद चेकमेट। फ्रेंड्स यही होते हैं कॉम्बिनेशंस जिनका ध्यान रखना पड़ता है पूरी गेम में, और जिसका Watu Kobese ने बहुत अच्छे से ध्यान रखा। खैर रुक एफ सेवन क्रिल ने भी ध्यान रखा कि नहीं एक्सेप्ट नहीं कर सकते, पॉन तो गया मेरा। और बिशप टेक्स जी सेवन वहाँ पर था, किया जा सकता था, कर लेना चाहिए था, क्योंकि ये चेक आपको अभी भी नज़र आ रही है, ये चेक ले सकते हैं। लेकिन चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया बिशप सी थ्री, पहले बिशप बचाओ साधारण तरीके से, बिशप बी सेवन और यहाँ इस नाइट बिल्कुल एफ थ्री पॉन पिन है एग्जैक्टली, किंग गया ई थ्री स्क्वायर पर, किंग पिन नहीं रहने देना उसको। ए सिक्स हुआ, then rook at goes to D one और मेरे ख्याल से कितने लोगों को यहाँ पर गेम में कुछ कॉम्बिनेशंस नजर आ रहे हैं। नाइट सी सिक्स यहाँ ब्लैक ने खेला तो सही, लेकिन फाइनली वही मूव खेला गया जो मैं थोड़ी देर पहले रेकमेंड कर रहा था Watu Kobese के लिए। उन्होंने यहाँ बिशप टेक्स जी सेवन के ऑप्शन को चुना और जैसा मैंने कहा कि ये नाइट है फर्दर चेक देने के लिए, गेम को परेशानी में डालने के लिए। तो खैर देर आए दुरुस्त आए, और यहाँ इस मूव के बाद Kiril Dimitrov को रिजाइन करना पड़ गया। रेजिग्नेशन का रीज़न है समझते हैं जरा कि अगर यहाँ से ये गेम आगे बढ़ती है और ब्लैक रुक टेक्स जी सेवन के लिए जाता है तो ऑब्वियस है क्या ज़रूरत है। वैसे तो सीधा सीधा सिंपल जो भी लॉजिक देखेगा कि रुक एक्सचेंज करो और फिर एक दो फॉग और बिशप कर दो एलिमिनेट, गेम आपकी। लेकिन क्या ज़रूरत है, नाइट एफ सिक्स चेक होगा, किंग एच एट स्क्वायर पर जाएगा, देन कर देते हैं रुक डी सेवन। आप हटाओ इस रुक को, जहां भी हटाओगे वहां ये चेकमेट कर देगा दोनों में से कोई सा भी एक रुक जाकर। तो ब्लैक के पास बेस्ट ऑप्शन है रुक ई सेवन चेक की। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ कि, कि अगर यहाँ रुक टेक्स ई सेवन होगा तो नाइट टेक्स ई सेवन के बाद यहाँ पर ये जी एट स्क्वायर पर डिफेंस आपको नजर आ गया होगा नाइट का, तो किंग को हटाना होगा पहले। देन आप उल्टे सीधे जो मर्जी मूव चलते रहो कि फोर चेक भी चला गया तो पॉन से ले लिया जाएगा, डिस्कवर्ड चेक का चक्कर ही खत्म हो जाएगा। नाइट ई सेवन चल भी लिया गया, then रुक डी एट चेक हो जाएगा, दूसरी तरफ से चेक दे देते हैं, नाइट बीच में लग गया, then again it's a checkmate. लेकिन दूसरी की ऑप्शन है तो सिंपल है कि अगर यहाँ ये बिशप सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट कर ली जाए तो क्या होगा, लेकिन अगर यहाँ नाइट एक्स बी फोर कुछ और मूव चला जाए तो ये गेम किस तरह से आगे बढ़ेगी। तो खेला जाएगा नाइट से check, rook takes F six, bishop takes F six, then okay knight से चेक दे देते हैं। हाँ फॉक लगेगी किंग और बिशप पर, तो इससे बचने के लिए क्या करना है, एलिमिनेट कर दो, एक्सचेंज वो दे दो।
Then rook E G seven check होगा क्योंकि किंग का एच एट स्क्वायर पर जाएगा, उसके बाद discovered check, king H seven, then rook takes D five. Friends, बहुत अच्छी टैक्टिकल गेम और ख़ासकर अपने से 300 इलो रेटिंग वाले बड़े खिलाड़ी को इस तरह से हराना बहुत मुश्किल है, चेस में बहुत कम देखने को मिलता है। मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ये गेम ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और अपने इस यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतज़ार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.